ये वीडियो Farmax के पोर्टल पे पंजीकरण की प्रक्रिया के बारे में है। इस वीडियो में हम Farmax के पोर्टल पर पंजीकरण की प्रक्रिया सीखेंगे अथवा सीखेंगे Farmax के पोर्टल पर लॉगिन करने के विभिन्न तरीके और एक यूजर डैशबोर्ड के विभिन्न अंगों के बारे में जानेंगे। Farmax के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन अर्थात पंजीकरण की प्रक्रिया को शुरू करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए साइन इन बटन को दबाएं और स्क्रीन के एकदम नीचे रजिस्टर बटन पर क्लिक करें। रजिस्टर बटन पर क्लिक करते ही आपके सामने स्क्रीन पे एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा, जिसमें आपको आपकी कुछ जानकारी भरनी है, जैसे कि आपका पूरा नाम, आपकी ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर। ध्यान रहे कि ये मोबाइल नंबर चालू स्थिति में है और आपके पास हो, ताकि Farmax से जुड़ी सारी गतिविधियों की जानकारी आप अपने मोबाइल पर उपलब्ध कर सकें। मोबाइल नंबर डालने के बाद अपने Farmax अकाउंट को सुरक्षित रखने के लिए एक पासवर्ड डालें। ये पासवर्ड आसान हो और आपको याद रह सके, इस चीज को सुनिश्चित कीजिए। अपना अकाउंट सुरक्षित रखने के लिए पासवर्ड पुनः डालें। उसके पश्चात एड्रेस यानी कि अपने घर का पूरा पता डालकर Farmax के अग्रीमेंट को सहमति दिखाते हुए रजिस्टर बटन पर क्लिक करें। अब अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर Farmax के द्वारा आए हुए मैसेज को चेक करें और उसमें प्रस्तुत वन टाइम पासवर्ड को स्क्रीन पे दिए गए स्पेस पर भर दीजिए। भरकर आप वेरीफाई बटन पर क्लिक कर दें। ऐसा करते ही आप Farmax के पोर्टल से रजिस्टर हो जाएंगे। लॉगिन करने के विभिन्न तरीके। पंजीकरण के पश्चात Farmax के पोर्टल पर लॉगिन करने के दो माध्यम हैं। सबसे पहले माध्यम के लिए आपको अपने द्वारा चुने गए ईमेल आईडी और बताए हुए पासवर्ड को डालना होगा। पासवर्ड डालने के बाद आपको लॉगिन बटन पर क्लिक करना होगा। ऐसा करते ही आप Farmax पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। दूसरे माध्यम से लॉगिन करने के लिए स्क्रीन पर प्रस्तुत स्पेस पे अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर लिखें और रिक्वेस्ट ओटीपी बटन को दबाएं। रिक्वेस्ट ओटीपी करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे Farmax के द्वारा एक वन टाइम पासवर्ड आ जाता है, जिसे दी गई स्पेस पे भर के वेरीफाई एंड प्रोसीड करते ही आप Farmax पे लॉगिन हो जाएंगे। यूजर डैशबोर्ड। लॉगिन प्रक्रिया के बाद यूजर डैशबोर्ड के विभिन्न अंगों को जानते हैं। लॉगिन के पश्चात स्क्रीन पर दिए गए बटन को दबाएं और उसमें से प्रोफाइल ऑप्शन का चयन करें। प्रोफाइल पर आपको आपके द्वारा प्रदान की गई सारी जानकारियां मिल जाएंगी, जैसे कि आपका नाम, ईमेल एड्रेस, आपका फोन नंबर और पता। अगर आप आने वाले समय में चाहें तो इन सब में कोई भी बदलाव कर सकते हैं एडिट बटन पर जाकर।
बदलाव करने के पश्चात आपको सबमिट बटन क्लिक कर देना है और वो बदलाव Farmx की तरफ से सुनिश्चित हो जाएगा। यही नहीं, आपकी बिड्स अर्थात आपकी बोली या फसल से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी आप प्रोफाइल टैब के अंदर देख सकते हैं और पता लगा सकते हैं। इसके पश्चात अगर आप चाहें तो अपनी बैंक की डिटेल्स भी Farmx के पोर्टल पर प्रोफाइल टैब के अंदर एडिट बटन से डाल सकते हैं। और अगर कभी आपको अपना पासवर्ड चेंज करना हो तो प्रोफाइल टैब के अंदर कर सकते हैं। प्रोफाइल ऑप्शन के बाद माई डैशबोर्ड ऑप्शन का चयन करें। माई डैशबोर्ड पे आपको आपकी व्यापार से जुड़ी सारी लेन देन की जानकारी मिल जाएगी, जैसे कि क्रॉप्स ऑप्शन के अंदर माई क्रॉप्स पर जाकर आपको आपकी सारी फसलों की जानकारी मिल जाएगी। माई बिड्स में आपको वो सारी फसलें जिस पे बोली लग रही है या जो कि आपकी तरफ से डिलीवर्ड हो चुकी है उनकी जानकारी मिलेगी। माई ऑर्डर्स के ऑप्शन में वो सारे ऑर्डर्स जो आपकी तरफ से डिलीवर होने हैं या हो चुके हैं या फिर कैंसिल या फेल हो चुके हैं उनकी जानकारी उपलब्ध हो जाएगी। अंत में नोटिफिकेशन टैब के अंदर आपको आपकी लेन देन से जुड़ी सारी गतिविधियों की जानकारी मिल जाएगी। धन्यवाद।